जो कि लखना उसे सामने आ रही है मदरसों में विदेशी फंडिंग का मामला है केंद्रे अजेंसियों का सयोग लेगी अब SIT विदेशी धन पर नज़र रखने वाले अजेंसियों की लेगी मदद SIT ने सभी जलो से मांगी है रिपोर्ट विदेशी फंडिंग और उसके सोर्स को खंगाला जा रहा है निपाल सीमा पर बड़ी संख्या में मदरसों की संख्या एक दश्यक के दौरान मदरसों की संख्या बड़ी है बीते कुछ सालों में करीब 50 मदरसे बहराइच के निपाल सीमा पर खोले गई है तो मैं तुन सुचना आप तक पहुचा रहे है जहां मदरसों को लेकर ये ख़वर निकल के लखना उसे सामने आ रही है बड़ादे साइटी ने भी सभी जलों से रिपोर्ट मागी है मदरसों में विदेशी फंडिंग का मामला निकल के सामने आ रहे है निपाल बॉडर की बात की जाए तो निपाल बॉडर के पास 50 से अधिक मदरसे तक्रीबन खोले गई हो और ऐसे में अब मामला और भी जाद यह संदर्म में एक और बड़ा कदम यहां पे S.I.T. उठाने जा रहे हैं ताकि जाच पूरी हो सके अच्छी तरीके से हो सके आपको पता दें अगर सिर्फ यूपी के बात की जाए तो यूपी में तक्रीबां 900 ऐसे अवैद मदर्से हैं जो की चल रहे हैं और S.I.M. यह जानकारी निकल के सामने आ रहे हैं जो कि निपाल बॉर्डर है वहां से विदेशी फंडिंग आ रही है सोर्स का हवाला भी यहां पर दिया जा रहा है और कौन कौन से ऐसे सोर्स है उस पे भी S.I.T. की नजर है लगातार और S.I.T. ने एक लिस्ट बनाई है उस लिस्ट की मदर से S.I.T. अब तमाम वो अवैद मदर से वो म के द्वारा ही मदर से को संचालन किया जाता है उस पे अब नजर बनाने में लगी हुई है जदो जहतिया पर S.I.T. कर रहे है जाच लगातार आगे जारी है और यहीं जाच का सयोग पाने के लिए केंद्र सरकार से और केंद्र एजंसियों से अब मदद लिया जा रहा है न है और सभी जलों से रिपोर्ट पी S.I.T. की टीम ने मांगी है अधित्य नारायम शिर्वास्तव गुरुपूर से सीधे हमार साथ जोड़ चुके है अधित्य यह आख्रा क्या दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है थमने के बचाए यहां पर मदर्सों का सर्वे में निकल के सामने आई और तब सरकार को एक रिपोर्ट भेजी गई इसकी मदर्सों में ताम हो रहा है या फंडिंग कहां से आ रही है जोड़े का पूरा हो चुका है गोर्ट पूर्ट पर नेफाल का वाप जमीनें लूमाइस लेंड है इस पर नहीं जिसके सरकार ध्यान देती है वहां पर पुछ जमीन को अतिकमर कर ले रहे हैं वहां पर मदर्सों का संचालन कर रहे हैं इसके बहुत बढ़ी समस्या रही है इस दोरों देशों के बीद जो जमीन है इसने सरकार पर कोई कार नहीं कर पा लिए तुभी द्वारा गोर्ट पूर्ट पूर्ट पर बहुत बड़ी मुहिम चलाई गई थी इस मुहिम में मदर्सों और वह जो कभ्या कर रहे हैं उनके खिलाब एक अभ्यान चलाकर उनका रहा है खासका नेपाल बॉर्टर की बात कर रही हूं मैदिते हैं चाइना से काफी फंडिंग होती ही मदर्सों को ऐसा लोग बता रहे हैं यहां पर जो सुचना आई है जो गोरत्पूर के जो जो जात कराई गई है उसमें पर चला है कि बहुत सी फंडिंग विदेशों से ह नेपाल होते हुए बॉर्डर पहारी है जो बहुत से कुछ मदर से ऐसे हैं जहां पर आतंगवादी संगठन का भी पैसा लग रहा है इसे आतंगवाद को बढ़ावा मिले और हर भारत देश में आतंगवाद गतिवजियों पर यह लोग कार कर सके जी केंदरिये एजंसियो अगे क्या कुछ साइटी की टीम स्टाप उठाने वाल है इस पूरे कारवाई को देखते हुए जैसा कि सरकार ने एक सर्वे कराया सर्वे में बहुती बाते निकल के आई हैं सरकार को हर जीने से रिपोर्ट देजी गई है उस रिपोर्ट में कुछ ऐसे तथ हैं जिनकी जाज तेंकर से तना आती अवस्तक लग रहा है जो कि उसके परशे जाग है कि पंडिंग कैसे हो र पहले विदी शिक्षा विभाग से भी जवाब मांगा किया था इसके बारे में एक जानकारी ली गए थी कि जो मदर्सों में जो कारणेट टीचर है वो किस प्रकार सिच्छा विभाग उनको फंडिंग करता है और किसमें बच्चे हैं वो बच्चे कहीं और तो नाम नहीं लिक्वाएं जिका अलग सानों में नाम पढ़ाई का चला और लोगारा थी इसकी डिपोर्स आसन को जानी है इस पूरे सरवे में और इस पूरे अवैत मदर्सों पर कारवाइध करने में कितना वक्त कितनी मोहलत बताना चाहँ है सब्सक्राइब कर देगी लेकिन कुछ ऐसी चीज़ है जोने की वजए से थोड़ी सी समस्या रही लेकि जल से जल से इस पर कारवाई कर देगी अब एक और जानकारी एड़ को चुकी है कि विदेशी फंडिंग हो रही है तो कहां सी फंडिंग हो रही है किसका हाथ है क्या कुछ निकल के सामने आप आया अभी तक बताना चाहूंगा आप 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 बताना कांवा तो एक मज़त रहे जिवर से घंप नहीं और गृप नहीं वाया कि नहीं है तो कोई आकड़ा क्या पता लग पाया है कि कितना अकड़ा निकल के सामने आया है वह मदर्स जापी विदेशी फंदिंग हो रही है अगर वह अकड़ा पता लगा है तो कारवाई कब तक हो साईगी जिनका पंजीकरान चार सो चार सो दस ऐसे मदर्स जिनका अभी तक पंजीकरान नहीं हुआ है और उसकी जाएं चल लग और अजाएं शुरू कड़ी पीखें क्योंकि यहां पे जो है यह अवैद मदर्सों की संक्या दिन पर दिन बढ़ती हुई नजर आ रही है अगर मौझूदा इस्तिती की बात की जाए तो 900 ऐसे अवैद मदर्से हैं जो कि संचालित हो रहेंगे पुरे यूपी में क्या यह आकड़ा बढ़ा है या आगे बढ़ है रहुल वैद मदर्सों की संक्या 900 निकल के सामने आई है क्या लगता है आकड़ा कब तक इसमें इजाफा देखने को मिल सकता है और कब तक इन जो पूरा प्रोसेस जो होता है अगर किसी भी एक संस्तान को चलाने के लिए क्या वो प्रोसेस यहां पे अपनाई नहीं जात हैं जिनका अभी तक पंजीकरा नहीं हुआ है यह काफी लंबे समय से अब बिना पंजीकरा के चला आता है तो इसमें जो इसा पंचालन होता इसके खर्चे तो यह कहां से आ रहे है ते जिस तरह आपनका जाहिर की गई है कि विदेशी फंडिंग है तो कहीं ना कि यह जरू हो सकता है यह संभावना इनसर आ रहे हैं आदेते हमार साथ लगतार बने हुए आदेते यहां पे जो अवैद मदर्से हैं क्या वो अभी भी चल रहे हैं या ताला जड़ा हुआ है क्या शिक्ष्य अंदर भी बच्ची प्राप्त कर पा रहे हैं जी जैसा कि मैं आपको बता दो जो मदर्से जिन्ती मानेटा नहीं प्राप्ती जो प्रापर बे मेर्चल लैते जिन्ती मानेटा के लिए साथन में कागज जमेते वह मदर्से तो अभी संचालन में हैं जो मागे फूर रूप से आवे तो उन पर ताला बंद का लिया पुलिस द्वारा और सरकार द्वारा अब सर्वे रिपोर्ट के आधार पर यह पता चल जब चल जाएगा यह मदर्सों की फंडिंग पहले कैसे हो रही थी चा कोई एंजियो या कोई संचा उनको फंडिंग कर रही थी इनको सरकार के दोरा जो फंडिंग मिलनी है उसका कुछ अंस मिल लगता उसके बाद ही यह उतरा चल पाएगा जी बिलकुल और यह जरूरी भी हो जाता है काफी जादा राहूल अगर बात की जाए मौजूदा इस्तिती की तो क्या अभी विरोध के सुर सुनाई दे रही है मदर्सों पे सर्वे को लेकर और जांच को लेकर पर जाद की जो अभी मदर्से की जाच पुरू होए तो तो पहीं थो कि फोड़ा बहुत विरोध वाद की आवाजे उठी हुए थी लेकिन तुकि जाच एक नेमन उतार हो रहा है तो इसके पर बहुत भुछ पुल का सामदे नहीं आता है लेकिन जाच पुल होती है तो कु जाच पुरी हो जाती है तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिलती है जिनका पंजी करना हुआ है बाकी मदर्से के संचारिस हो रहे हैं जी विलकुल आप देखना हुआ कब तक जाच पुरी हो जाती है और केंड रिजनसी को स्वयोग साइटी न मांगा है स्वयोग कब तक मिलता है बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का मारसा जोने के लिए तमाम जानकारी साजा करने के लिए